हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही बढ़िया चिकन की स्नैक्स रेसिपी। आप इसे फ्रीज़र में फ्रोज़न करके भी रख सकते हैं या कभी भी बना के आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए इस टेस्टी सा स्नैक्स रेसिपी को बनाना सीख लेते हैं। सबसे पहले एक पैन में डालेंगे टू टीस्पून ऑयल, फिर यहाँ पे डाल देंगे ग्रीन चिली, इसी के साथ साथ लहसुन और कुछ सेकंड के लिए बस हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जैसे हल्का सा फ्राई हो जाएगी यहाँ पे ऐड करेंगे एक कप चिकन। यहाँ पे मैंने बोनलेस चिकन ली है और चिकन को बस हल्का सा फ्राई कर लेंगे। चिकन की जो पीसेस है ना वो बहुत ही छोटी छोटी पीसेस मैंने कर ली है, तो जल्दी फ्राई हो जाएगी। इसमें हाफ टी स्पून नमक डालेंगे, साथ में हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और फिर चिकन को बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लेंगे। चिकन और ब्रेड से बनाया हुआ बहुत ही बढ़िया स्नैक्स की रेसिपी आप कभी भी बना सकते हैं और अगर आप इसे बना के फ्रिज में स्टोर करके रखेंगे ना तो भी आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए चिकन हमारा रेडी है। अब यहाँ पे डाल देंगे कैरेट्स, इसी के साथ ऑनियन, इसी के साथ मैं यहाँ पे ऐड करूँगी कैप्सिकम, साथ में हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स और इसके साथ हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर, साथ में half teaspoon cumin powder, one teaspoon chaat masala और फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे। वेजिटेबल्स जब सॉफ्ट हो जाएगी, ये चिकन रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वेजिटेबल सॉफ्ट हो चुका है और ये चिकन की स्टफिंग रेडी है। बैटर बनाने के लिए यहाँ पे लेंगे मैदा और इसी के साथ साथ यहाँ पे मैं लूँगी हाफ टी स्पून नमक, इसके साथ हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स और पानी डाल के एक बैटर बनाएंगे। यहाँ पे बैटर की ज़रूरत है तो बैटर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने मैदे का इस्तेमाल की है और मैदे की एक पतली सी बैटर यहाँ पे बना लेंगे। बैटर आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। अब क्या करना है, जो चिकन की स्टफिंग बनाई है इसमें डालेंगे वन टीस्पून टोमेटो सॉस, इसी के साथ वन टीस्पून मेयोनीज और फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये चिकन की स्टफिंग है ना, खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो यह भी ये रेडी है। यहाँ पे हमें ले लेना है ब्रेड और ब्रेड लेने के बाद यहाँ पे मैंने छोटी सी बाउल ली है और इस तरीके से ब्रेड की काट कर लेंगे। आप देख सकते हैं राउंड शेप में काट कर ली है। चिकन की जो स्टफिंग है ना इस तरीके से हम रखेंगे, हर एक ब्रेड के ऊपर रखेंगे। अगर आप चाहे तो ब्रेड के ऊपर सॉस भी लगा सकते हैं और उसके ऊपर आप चिकन डाल सकते हैं। ऐसे लगाने के बाद दूसरी ब्रेड ऊपर से ऐसे रखना है। इस तरीके से हर एक ब्रेड के ऊपर दूसरी ब्रेड रखनी है और जो बैटर हमने बनाई है ना उस बैटर में ब्रेड को डिप करना है।
इस तरीके से बैटर में ब्रेड को डिप करनी है और डिप करने के बाद फिर यहाँ पे लेनी है ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स अच्छे से लगा लेनी है। ऐसे ब्रेड क्रम्स लगा के आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं स्टोर करके, और जब आपको फ्राई करके खाने का मन है तब आप इसे फ्राई कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं रमज़ान आ रही है तो इस रेसिपी को आप रमज़ान में भी ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप चाहे तो फ्रिज में फ्रोज़न करके रखें या कभी भी फ्राई करके इसे खा लें। तो यहाँ पे ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म कर ली है और फ्लेम को हमने मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम में इसे फ्राई कर लेना है। ये ब्रेड है तो बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं और ऊपर से ब्रेड क्रम है तो बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी भी बनते हैं। दोनों साइड पलटते हुए फ्राई कर लेना है। अगर आप चाहें तो इसमें चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रेड और चिकन से कितनी बढ़िया स्नैक्स बन के रेडी है। दोनों साइड पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे और जैसे बढ़िया से फ्राई हो जाएगी इसे ऑयल में से निकाल लेना है। तो ये आप देख सकते हैं इसकी जो कलर है बढ़िया आ चुकी है, दोनों साइड अच्छे से फ्राई भी हो चुका है। तो बस इसे ऑयल में से निकालेंगे और उसके बाद इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेंगे। तो हर एक स्नैक्स ऐसे ही फ्राई कर लेंगे और उसके बाद सॉस या मेयोनीज़ के साथ इसे इंजॉय करें, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। आज की रेसिपी अगर आपको कहीं पे भी अच्छे लगे तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसी तरीके से इजी और टेस्टी रेसिपी देखने के लिए हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप इस रेसिपी को अपनी फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करें।